जानकी जी का हरण हो गया था, पता है आपको? जानकी जी का हरण क्यों हुआ था ये तो जानते होंगे। जब तक जानकी जी लक्ष्मण जी के द्वारा खींची गई मर्यादा की रेखा के भीतर रही तब तक जानकी जी को कुछ नहीं हुआ, वो पूर्ण सुरक्षित थी। लेकिन जैसे ही लक्ष्मण जी के द्वारा खींची मर्यादा की रेखा के भीतर बाहर आई, सो ही उनके ऊपर रावण का आक्रमण हो गया। इससे क्या सीखा आप लोगों ने? स्त्री जब तक मर्यादा की रेखा के भीतर रहेगी तब तक किसी दुर्दांत व्यक्ति में यह क्षमता नहीं है कि उसे हाथ भी लगा दे। लेकिन जब अपने संस्कारों की रेखा को पार करके हम उससे बाहर घूमने लग जाते हैं तभी तमाम रावणों का आक्रमण होता है। जो लोग ये कहते हैं कि कपड़े पहनने से कुछ नहीं होता है, छोटे कपड़े पहनने से जो कहती हैं बहुत सारी स्त्रियां, बहुत सारी बच्चियां कहती हैं ये कि आप अपनी नजर ठीक करो, कपड़े नहीं। हम अपने कपड़े क्यों ठीक करें? तुम अपनी नजर बदलो, अपनी निगाह बदलो। उन बावलियों को ये नहीं पता हो कि जितना विकार दृष्टि के माध्यम से जाता है, वो कहते हैं कि अगर ऐसी बात है तो बच्चियों के बलात्कार क्यों हो जाते हैं। तो मैं उनको ये बता दूं कि विकार तो तुम्हें देखकर ही उसके अंदर पैदा हुए थे, लेकिन उस विकार को निकाला किसी और के ऊपर, आक्रमण किसी और के ऊपर कर दिया। विकार तो तुम्हें देखकर ही पैदा हुए थे उसके अंदर। इसलिए इस चीज को समझने की कोशिश करें। अगर स्त्रियां अपनी सुरक्षा चाहती हैं तो सबसे पहले उन्हें खुद को ढक के रखना होगा, सबसे पहले उन्हें मर्यादा की रेखा के भीतर रहना होगा, तभी उनकी सुरक्षा संभव है, नहीं तो कुछ नहीं हो सकता। बोलो राधे राधे। जानकी जी ने अपने जीवन में से यही संदेश दिया, ये मैसेज दिया कि जब तक मैं मर्यादा की रेखा में थी तब तक मैं सुरक्षित थी। तो स्त्रियों को सीखना चाहिए, बच्चियों को सीखना चाहिए कि उनका जो पहनावा है, भारतीय संस्कृति का ये पहनावा नहीं था। आजकल फटे कपड़े, छोटे कपड़े पहन के चलते हैं, देखकर भी शर्म आए ऐसे वस्त्र। तो तो इन सब चीजों को समझने की जरूरत है। इन बातों को आप ध्यान में रखो थोड़ा सा। और माता पिता भी फुल छूट दिए रहते हैं बच्चों को, हाँ तुझे जो पहनना है पहन, जैसे रहना है रह ले। सबसे पहले तो माता पिता को समझना चाहिए इस बात को। अगर बच्चों की सुरक्षा चाहते हैं आप लोग तो उनको आप सांस्कारिक बनाओ, उनको आप सुशिक्षित बनाओ। आज शिक्षा तो है लेकिन सुशिक्षा नहीं रह गई है, आप उनको सुशिक्षित बनाओ। बोलो राधे राधे। तो इस विषय पर बहुत ज्यादा चर्चा हो गई अब।